आज हम लोग थर्ड टर्म का फ़र्स्ट चैप्टर Hindi का जो है हाथी ने बचाया, वो पढ़ने जा रहे हैं। आइए मैं आपको एक्सप्लेन करके समझाती हूँ। कपिला वन में चिंकू खरगोश का परिवार रहता था। एक वन था जिसका नाम कपिला था। वन का अर्थ है जंगल। पूरा परिवार एक साथ ही दिन भर खेलता कूदता रहता था। कहीं घूमने जाते तब भी एक साथ ही जाते थे। उस वन में एक चिंकू खरगोश रहता था अपने परिवार के साथ और वो खरगोश पूरा दिन अपने परिवार के साथ खेलता और कूदता रहता था और साथ में वो लोग घूमने भी जाते थे, खाना भी खाते थे। एक दिन चिंकू अपने परिवार के साथ जंगल में घूम रहा था। तो एक दिन क्या हुआ, वो जंगल में अपने परिवार के साथ जैसे हर रोज़ वो घूमता है वैसे ही घूम रहा था। अचानक उसी समय शेर भी शिकार के लिए घूम रहा था और जब चिंकू खरगोश अपने परिवार के साथ वन में निकला था घूमने के लिए, उसी समय एक शेर, वो भी उस जंगल में ही रहता था, वो भी शिकार के लिए निकला हुआ था। चिंकू ने देखा कि शेर दबे पाव उनकी ओर आ रहा है। दबे पाव का अर्थ है धीरे धीरे, धीमे धीमे, चुपके चुपके आना। चिंकू जब वो अपने परिवार के साथ घूम रहा था, अचानक से उसने ध्यान दिया कि वो शेर उनकी तरफ़ धीरे धीरे चुपके चुपके आ रहा है ताकि उन पर अटैक कर सके शिकार के लिए। ये देखकर वो सारे खरगोशों के साथ भागा। जब उसने ये देखा कि वो शेर उनकी तरफ़ आगे बढ़ रहा है तो उसने क्या किया, अपने बाकी खरगोशों के साथ वो वहाँ से भाग निकला। भागते भागते सारे खरगोश एक तालाब किनारे पहुँचे। वो लोग भागते भागते क्या हुआ, उस जंगल में एक तालाब था जिसके पास वो लोग जा पहुँचे। तालाब में एक हाथी पानी पी रहा था। तभी उसी समय उस तालाब में एक हाथी भी था जो पानी पी रहा था। चिंकू ने हाथी से कहा, दादा हम सबको बचाओ, एक शेर हमारा पीछा कर रहा है। तभी उसी समय चिंकू ने उस हाथी से कहा कि दादा हमको बचाओ क्योंकि हमारे पीछे एक शेर पड़ा हुआ है। हाथी ने खरगोशों को अपने पीठ पर बिठा लिया। तो हाथी ने क्या किया, हाथी ने उन खरगोशों को अपने पीठ पर बिठा लिया। इतने में शेर भी वहां आ धमका। धमका का मतलब होता है पहुंचना। उसी वक्त जब हाथी उन खरगोशों को अपने पीठ पे बिठा रहा था, उसी वक्त क्या हुआ, वो शेर भी वहां पे आ पहुंचा।
हाथी ने अपनी सुर में पानी भरा। सुर का मतलब है ये, उसकी नाक, लंबी सी नाक में उसने क्या किया, वो तो पानी पी रहा था, उसने क्या किया, अपने सुर पे, सुर में पानी भर लिया, बहुत सारा पानी भर लिया। अब उसमें पानी की बौछार शेर पर दे मारी। और हाथी ने क्या किया, वो जो पानी उसने अपने सुर में भरा हुआ था उसी पानी को उसने शेर पर क्या किया, दे मारा। शेर घबरा गया और वहाँ से भाग निकला। जब हाथी ने उस पर पानी फेंका तो शेर क्या हुआ, वो डर गया। डर के मारे वो क्या हुआ, वहाँ से भाग निकला। शेर के जाते ही हाथी ने खरगोशों को पीठ पर से उतार, उतारा। जब शेर वहाँ से भाग गया तब हाथी ने क्या किया, उन खरगोशों को अपनी पीठ से उतार दिया। चिंकू ने हाथी को कहा, दादा जान बचाने के लिए हम सदा आपको याद रखेंगे। तब चिंकू ने हाथी को कहा, धन्यवाद दिया कि दादा आपने हमारी जान बचाई, उसके लिए हम आपको सदा आपको याद रखेंगे। सदा का मतलब है हमेशा, हमेशा वो उनको याद रखेगा। तो ये था हमारा थर्ड टर्म का फर्स्ट चैप्टर, हाथी ने बचाया। इसमें देखिए आपको पहले यहाँ पे चार वर्ड मीनिंग्स हैं। वन, जंगल, दबे पाव, चुपके से, धमका, पहुँचा, सदा, हमेशा। क्वेश्चन आंसर्स हैं जो मैं आपको एक एक करके ऐप्स में दे दूंगी। ऑलरेडी आप ऐप चेक कीजिए, उसमें मैंने वर्ड मीनिंग्स दे दिया है। Thank you.